नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल सिंह एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सब? I hope बढ़िया होंगे, मजे में होंगे, झकास होंगे। तो बच्चों आज हम लेकर आए आपके लिए Ratio पार्ट 5, लेकिन इसको पढ़ने से पहले इसके पार्ट 4 जो मैंने आपको पढ़ा चुका हूं बहुत ही तमीज़ के साथ आपको पढ़ने पड़ेंगे, क्योंकि जब तक आप वो नहीं पढ़ोगे तब तक आपके ये वाला पार्ट समझ में नहीं आएगा। तो आइए बढ़ते हैं और कुछ बेहतरीन क्वेश्चन के साथ आपको रूबरू कराते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पर आपसे क्या कह रहा है। क्वेश्चन ने आपको बोला कि on the whole surface of earth the ratio of land and water is three ratio five, the land and water in northern hemisphere is seven ratio nine, then what is the ratio of land and water in southern hemisphere. यानी उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध आपको गिवन है, टोटल वाला गिवन है। आपको पूछ रहा है कि जो साउथ वाला गोला गोलार्ध है यानी दक्षिणी गोलार्ध है उस पर लैंड और वाटर का रेशियो क्या होगा। इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी। देखो क्या, ध्यान से देखना बच्चों, विदाउट एक्स और वाई माने अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और बहुत ही अच्छी अप्रोच के साथ। देखना इधर मैंने आपको बोला कि भाई साहब ये आपके लैंड और वाटर है कुछ, ठीक है, इधर कुछ है, इधर आपका साउथ हो गया, ये साउथ हो गया, ये आपके नॉर्थ हो गया और ये आपके टोटल हो गया, ठीक है। अगर मैं आपको बात करूं कि भैया यहाँ पर 4 लीटर पानी है और यहाँ पर भी 4 लीटर पानी, यानी नॉर्थ में 4 लीटर है, साउथ में 4 लीटर है। मैं बोलूँ टोटल अर्थ पर कितना होगा, आप बोलोगे 4 ये 4, यानी टोटल कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा। क्लियर। अब मैं आपको बोलूं कि भैया ऊपर इधर 4 है साउथ में, नॉर्थ में 4 है, तो बताओ टोटल कितना होगा। आप क्या करोगे यहाँ पे इंटू 2 कर दो, यानी इससे जस्ट डबल होगा। मैं आपको बोलूं कि साहब एक चीज़ बताइए, यहाँ पे 10 लीटर पानी है नॉर्थ में, साउथ में 10 लीटर पानी है, तो बताओ टोटल पृथ्वी पर कितना होगा, टोटल अर्थ पे कितना होगा। आप बोलोगे सर 20 लीटर होगा। अगर मैं आपको बोलूं कि बताओ नॉर्थ में 10 लीटर है तो साउथ आप टोटल पे कितना होगा, आप बोलोगे सर 20 लीटर होगा। यानी यहाँ पे क्या कर दिया आपने, इसका जस्ट डबल कर दिया, यहाँ क्या कर दिया, इसका जस्ट डबल कर दिया। सही बात है क्या? अब मैं आपको बोलूँ कि साहब बताओ यहाँ पर 1 लीटर है, यहाँ पर 1 लीटर, बताओ टोटल अर्थ पर कितना होगा, आप बोलोगे सर 2 लीटर होगा। कहने का मतलब क्या है, आपने यहाँ पर क्या कर दिया, इसका डबल कर दिया या फिर इसका डबल कर दिया, बात एक ही है। तो अगर मैं आपको बोलूँ कि नॉर्थ में कुछ रेशो दे गिवन है और आपको बोल रखा है अर्थ पर उसका रेशो क्या होगा, जो नॉर्थ में गिवन है उस रेशो से जस्ट डबल होगा। क्यों होगा डबल? यहाँ आधा पार्ट है, आधा यहाँ पे रहता है, उसका जस्ट डबल आपके टोटल अर्थ पे होता है। तो क्लियर है आपको, ये कहानी समझ में आ गई। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। एक चीज़ और समझना बच्चों, अगर मुझे एक रेशो को कम या ज़्यादा करना है, आपको कोई रेशो दे रखा है उसको कम या ज़्यादा करना है, तो सबसे पहले उन रेशो को इक्वल करो, बराबर करो। जब तक आप रेशो को बराबर नहीं करोगे तब तक आप किसी भी रेशो को कम या किसी रेशो को ज़्यादा नहीं कर सकते। तो पहले बराबर करो, उसके बाद हम किसी भी रेशो को कम कर सकते हैं या ज़्यादा कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो आइए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखो क्वेश्चन ने आपको क्या बोला, एक बहुत अच्छी अप्रोच बताने जा रहा हूँ मैं आपको, ये चीज़ समझ में बहुत आनी ज़रूरी है, ठीक है, तभी आप क्वेश्चन कर पाओगे। देखना आप, हमने एक सुंदर सा डायग्राम बनाया, ये लो साहब। क्वेश्चन ने क्या बोला आपसे कि नॉर्थ में जो रेशो दे रखा है वो कितना दे रखा है, सेवन Ratio नाइन। ये नॉर्थ में कितना दे रखा है लैंड और वाटर का, सेवन Ratio नाइन, लैंड और वाटर का सेवन Ratio नाइन। और टोटल अर्थ पे जो दे रखा है वो कितना दे रखा है, आप बोलोगे सर ये दे रखा है थ्री Ratio फाइव। सही बात है क्या? आप बोलोगे सर एकदम सही बात है। मैंने क्या बोला कि किसी भी रेशो को कम या ज़्यादा करने के लिए सबसे पहले उन रेशो का इक्वल होना कंपलसरी है। तो यहाँ देखो क्या इक्वल है क्या, इन टोटल इधर सम देखो कितना आ रहा है सिक्सटीन और इधर सम कितना आ रहा है एट, यही आ रहा है। क्या ये दोनों इक्वल है? आप बोलोगे सर इक्वल नहीं है, तो इक्वल कैसे करेंगे? इक्वल करने के लिए इसको एट से मल्टीप्लाई करो और इसको सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करो। एक तो बेसिक अप्रोच हो गया, या फिर थोड़ा और दिमाग लगाओ, सिक्सटीन एट का डबल है क्या? आप बोलोगे सर डबल है। जब डबल है तो अपन क्या कर सकते हैं, इसको टू से मल्टीप्लाई, इसको वन से मल्टीप्लाई, बात वही आएगी। तो मैं क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले Ratio इक्वल करने के लिए मैंने क्या किया सर, मैंने किया कि इसको क्या करते हैं, सिक्सटीन को किससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, इस वाले को किससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, वन से, ठीक है, और इस वाले को जो एट था इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं टू से। अब देखो इधर कितना हो गया सेवन Ratio नाइन, इधर कितना हो गया सिक्स Ratio टेन। अब देखना इधर सिक्स और टेन कितना हो गया सिक्सटीन, इधर कितना हो गया सेवन और नाइन कितना हो गया सिक्सटीन, Ratio इक्वल हो गए। अब अपन आते हैं दूसरी वाली बात पर। मैंने क्या बोला था, यहाँ जितना होगा नॉर्थ में उससे जस्ट डबल का होगा आपके टोटल पर। तो मुझे इसको भी क्या करना पड़ेगा, अभी टू से और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि नॉर्थ में जितना रहता है उससे डबल का रहेगा आपकी टोटल पर। बताओ टोटल पर कितना आ गया, इधर कितना हो गया ट्वेल्व और इधर कितना हो गया, आप बोलोगे सर ट्वेंटी। अब देखना क्वेश्चन खत्म हो गया। टोटल अर्थ और जो अर्थ था उस पर लैंड और वाटर का Ratio कितना था, ट्वेल्व और ट्वेंटी का। अब एक चीज़ बताना, नॉर्थ में कितना था सेवन, किस सेवन और नाइन, तो अगर बारह में से ये लैंड का Ratio बारह है, अगर नॉर्थ में लैंड का Ratio सेवन है तो साउथ में कितना बचेगा, आप बोलोगे सर साउथ में कितना बचेगा। यहाँ देखना ट्वेल्व में से सेवन माइनस कर दिया, आप बोलोगे सर फाइव बचा, ठीक है। अब यहाँ देखना ट्वेंटी आपके वाटर का Ratio था, नाइन आपके कहाँ चला गया, नॉर्थ में चला गया, तो साउथ में कितना बचा, ट्वेंटी में से नाइन गया कितना बचा, इलेवन बचा। क्वेश्चन का आंसर क्या इतना आ गया कि जो आपका साउथ गोलार्ध है, साउथ हेमिस्फीयर है, उस पर जो Ratio आएगा वो कितना आएगा, seven five ratio eleven. Clear कहानी, ये आपका क्वेश्चन खत्म हो गया। लेकिन एक चीज़ और धमाकेदार चीज़ बताने जा रहा हूँ आपको, ये कहानी करने की भी ज़रूरत नहीं है। देखो आप यहाँ पे पढ़ोगे ना, Mission Gyan के इस प्लेटफॉर्म पे पढ़ोगे तो बहुत कुछ अच्छा सीखने को मिलेगा। तो पढ़ने के लिए पहले तो चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और अच्छा लगे तो शेयर भी करो, ठीक है बच्चों। तो आ जाओ इधर फिर चलते हैं। अब हमारी क्या अप्रोच होगी, देखो इधर एक बार ये क्वेश्चन को मैं साफ कर रहा हूँ, मिटा रहा हूँ, ठीक है। क्वेश्चन को कैसे करना है एक लाइन में वो भी देखना फटाफट से।
जल्दी से इधर आ जाओ मेरे साथ। देखो आपने क्या किया, बहुत ही सिंपल एंड स्वीट क्वेश्चन खत्म होने वाला है, बहुत टफ क्वेश्चन माने जाते हैं, अपन इसको खत्म करने वाले हैं, उड़ाने वाले हैं। देखो इधर कितना हो गया आपके थ्री रेशो फाइव, ठीक है, और इधर कितना हो रहा है आपके, आप बोलोगे सर सेवन रेशो नाइन। तो सबसे पहले तो वही काम करना है, इक्वल करना है। इक्वल करने के लिए इधर टू से मल्टीप्लाई, इधर कितना हो गया सिक्स, इधर कितना हो गया आपके टेन। अब क्या करना है, देखो ये आपका एवरेज रेशो आएगा, इधर वाला जो रेशो ओवरऑल जो रेशो आएगा अर्थ का वो आपके एवरेज रेशो आएगा। अब कंपैरिजन करो, अगर यहाँ पे सिक्स है, यहाँ कितना है सेवन है, तो सिक्स से सेवन कितना ज़्यादा है, एक ज़्यादा है, तो इधर एक कम कर दो, सिक्स में से वन घटाया, इधर रेशो कितना आ गया फाइव, ठीक है। इधर देखना आना चाहिए टेन रेशो, लेकिन इधर कितना आ रहा है नाइन, यानी टेन से एक कम है, तो इधर कितना आएगा टेन से एक ज़्यादा आएगा, कितना आएगा फाइव रेशो इलेवन। ये एवरेज रेशो होता है। देखो एवरेज रेशो कैसे आएगा, सिक्स फाइव और सेवन कितना हो गया ट्वेल्व, ट्वेल्व में टू का डिवाइड दिया सिक्स आ गया, इलेवन और नाइन कितना हो गया ट्वेंटी, ट्वेंटी में टू का डिवाइड दिया टेन आ गया। तो बताओ इस तरह से आपको क्वेश्चन करना है, इसको पेन पेपर भी नहीं चलेगा इस क्वेश्चंस में, ठीक है। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन माना जाता है, इनको अपन ने उड़ा दिया। आगे बढ़े, एक क्वेश्चन और लेते हैं ऐसा ही। देखो क्वेश्चन ने आपको क्या बोला, लाल और हरे रंग की रंगीन तस्वीर में एक तस्वीर है, लाल और हरे रंग का उपयोग क्रमशः टू रेशो थ्री के अनुपात में किया गया। यदि ऊपरी आधे में हरे और लाल का रेशो फाइव रेशो फोर है तो नीचे वाले पार्ट में लाल और हरे का रेशो क्या होगा। देखो एक तस्वीर बनाई है किसी ने, किसी की याद में एक तस्वीर बनी है बच्चों, तो दो पार्ट में डिवाइड है। ऊपर वाले पार्ट में क्या हो रहा है, लाल और हरे, रेड और ग्रीन का जो रेशो है, और आपको इस वाले पार्ट में निकाला, नीचे वाले पार्ट में क्या रेशो रहेगा, और टोटल जो पार्ट दे रखा है उसमें रेड और ग्रीन का रेशो दे रखा है टू रेशो थ्री। टोटल वाले पार्ट में जो रेशो दे रखा है कितना दे रखा है रेड और ग्रीन का, टू रेशो थ्री। अब एक चीज़ ध्यान रखना, ऊपरी भाग में हरे और लाल का रेशो है इधर, तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, इसको चेंज कर लेना, भावनाओं में मत बहना। चेंज कर लिया अपन ने, देखो लाल हरे और लाल का रेशो दे रखा था फाइव रेशो फोर, तो रेड और ग्रीन का कितना हो जाएगा फोर रेशो फाइव। ये लो साहब, अब मैंने इसको चेंज कर लिया, फोर रेशो फाइव हो गया। अब देखो कैसे करना है, क्वेश्चन खत्म जो मैंने आपको समझाया था। सबसे पहले देखो रेशो इक्वल है क्या, इधर कितना है नाइन, इधर कितना है फाइव, नहीं है इक्वल, क्या करोगे इस वाले पार्ट को नाइन से मल्टीप्लाई कर दो, इस वाले पार्ट को फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, कर दो साहब। इधर कितना हो गया आप बोलोगे सर ट्वेंटी, इधर कितना हो गया ट्वेंटी फाइव, ठीक है। यहाँ कितना हो गया आप बोलोगे सर एट्टीन, और इधर कितना हो गया ट्वेंटी सेवन हो गया साहब। अब क्या करना है, एवरेज लेना है हमें। देखो एट्टीन से कितना ज़्यादा है, दो ज़्यादा है, तो दो कम कर दो, कितना हो गया सिक्सटीन। ट्वेंटी सेवन से कितना कम है ट्वेंटी फाइव, दो कम है, तो कितना ज़्यादा कर दो, दो ज़्यादा कर दो, ट्वेंटी सेवन और टू कितना हो गया ट्वेंटी नाइन। ये लो साहब आंसर ही आ गया, कहीं कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चन खत्म। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो आपसे क्या कह रहा है, अब अपने आगे रुपए पैसे वाले, ठीक है। क्वेश्चन बोल रहा है आपके कि एक व्यक्ति के पास एक रुपये, पाँच रुपये और दस रुपये के नोट के रूप में कुल 640 रुपये हैं। प्रत्येक तरह के नोटों की संख्या समान है, कुल नोटों की संख्या ज्ञात करो। एक इंसान है, उसके पास एक रुपये का नोट है, पाँच रुपये का नोट है और दस रुपये का नोट है, और प्रत्येक तरह के नोटों की संख्या समान है। मतलब मैं बोलूँ कि टोटल जो वैल्यू है, मान लो इसकी भी एक्स है, इसकी भी एक्स है और इसकी भी एक्स है, ठीक है। अगर मैं आपको बोलूँ कि उसके पास टोटल 640 रुपये हैं, मैंने बोला एक रुपये का नोट है, उसका नंबर है, मेरे पास कितने नोट है, एक्स है। पाँच रुपये का नोट है, कितने हैं, एक्स है। दस रुपये का नोट है, कितने हैं, एक्स है। मैं बोलूँ मेरे पास टोटल कितने रुपए हैं, आप क्या करो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे, यही तो करोगे। जब दोनों को मल्टीप्लाई करोगे जो टोटल रुपये आ गए, यहाँ कितना आ गया एक्स, यहाँ कितना आ गया आप बोलोगे सर फाइव एक्स, यहाँ कितना आ गया आपके टेन एक्स। ये मेरे अकॉर्डिंग चल रहा है। अब देखो एक चीज़ समझना, यहाँ पे सारे आपके किस में, रुपीज़ में, ये भी किस में है, रुपीज़ में, तो आपको किसी को किसी में कन्वर्ट करने की नीड नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं, टोटल देखो कितना आ गया मेरे अकॉर्डिंग, आप बोलोगे सर एक्स ये इतना हो गया सिक्सटीन एक्स, और इसकी वैल्यू कितनी गिवन है आपके पास सिक्स फोर्टी, कितनी गिवन है सिक्स फोर्टी। अगर वन यूनिट की वैल्यू निकालेंगे, एक्स की वैल्यू निकालेंगे, कितना आ जाएगा आपके फोर्टी। क्वेश्चन ने आपसे क्या पूछा, कुल नोटों की संख्या ज्ञात करो। ध्यान रखना कुल नोटों की संख्या पूछ रहा है आपसे, ये नहीं पूछ रहा है एक रुपए के कितने नोट हैं या पांच रुपए के कितने नोट हैं या दस रुपए के कितने नोट हैं। कुल नोट कितने हैं, देखो सारे नोट चालीस चालीस होने चाहिए, तो चालीस ये, चालीस ये, चालीस ये, टोटल कितने नोट हो गए आपके पास एक सौ बीस। क्लियर कहानी, आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है, एक बैग में बराबर संख्या में एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं। देखो किसका है, सबसे पहले एक रुपये का, पचास पैसे का और पच्चीस पैसे का। अब यहाँ देखना एक बार, ये पैसे में है, ये रुपीज़ में है, तो चाहो तो आप रुपीज़ को चेंज कर लो पैसों में या पैसों को चेंज कर लो रुपीज़ में, लेकिन आसान रहता है इस रुपी को किस में चेंज करना, पैसे में। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको इसको कर दिया मैंने सौ पैसे, ये हो गया पचास पैसे और ये हो गया आपके पच्चीस पैसे, ठीक है। प्रत्येक ये भी क्या है, सिक्के समान संख्या में, तो ये एक्स, ये एक्स, ये एक्स, बताओ टोटल कितने हो गए। यहाँ से आप बोलोगे इधर सौ, इधर कितना हो गया पचास एक्स और इधर कितना हो गया पच्चीस एक्स। टोटल आपको कितना गिवन है, आपको बोलोगे सर हमारे अकॉर्डिंग कितना है, आपको यहाँ से नजर आ रहा है 150 और 25 कितना हो गया 175 एक्स। अब क्वेश्चन में किसकी वैल्यू कितनी गिवन है, थर्टी फाइव रुपीज़। जब देखो अपन ने यहाँ पे इसको पैसों में चेंज कर लिया तो इसको भी किस में चेंज करना पड़ेगा, पैसों में चेंज करना पड़ेगा। जब पैसों में चेंज करोगे तो कितना आ जाएगा, आप बोलोगे पैंतीस को पैसों में चेंज करोगे तो पैंतीस सौ हो जाएंगे, ठीक है। एक सौ पचहत्तर से काटो, देखो कितनी बार जा रहा है, आप बोलोगे सर दो बार जा रहा है, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, बीस आ गई। क्वेश्चन ने क्या पूछा, प्रत्येक तरह के कितने सिक्के हैं। अब आपसे टोटल नहीं पूछा, आपसे पूछा प्रत्येक तरह के कितने सिक्के हैं, तो प्रत्येक तरह के कितने सिक्के आ गए, ट्वेंटी आ गए। क्लियर कहानी, आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है। क्वेश्चन ने आपको बोला यदि तीन सौ अठहत्तर सिक्कों में एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं जिनकी वैल्यू thirteen ratio eleven ratio seven के अनुपात में है, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करो। बढ़िया क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन को कैसे करना है एक चीज समझा रहा हूं मैं आपको। मान लो मेरे पास एक रुपया का सिक्का है, ठीक है। और मैं आपको बोलूं कि मेरे पास एक रुपये का नोट है, ठीक है, तो एक या एक रुपये का सिक्का है, तो बताओ टोटल कितने सिक्के होंगे एक रुपये के। एक रुपये मुझे चाहिए, मैंने बोला एक रुपये का मेरे को दे, और या तो तेरे पास एक रुपये का सिक्का या एक रुपये का नोट है, तो मैं बोलूँगा तेरे पास टोटल कितने नोट हुए, तो एक रुपये का आप क्या बोलोगे, सर एक नोट हुआ या एक सिक्का हुआ। मैं बोलूँगा आपसे कि मेरे पास, तू मेरे को दस रुपये दे एक एक के सिक्के में, ठीक है, तो मेरे पास कितने सिक्के आएंगे, आप बोलोगे सर दस सिक्के आएंगे। क्लियर कहानी। अब मैं आपको बोल रहा हूँ कि मुझे एक रुपया दे, लेकिन कैसे दे, पचास पैसे की फॉर्म में दे, यानी मुझे पचास पैसे के सिक्के के रूप में दे। जब मैं एक रुपये की बात करूंगा तो पचास पैसे की, अगर मैं पचास पैसे दे रहा हूँ, पचास पैसे के सिक्के दे रहा हूँ, तो मेरे को एक रुपये देने के लिए कितने सिक्के देने पड़ेंगे, दो सिक्के देने पड़ेंगे, ठीक है, यानी कितने सिक्के हो जाएंगे यहाँ पे, दो हो जाएंगे। अब वापस मैं कह रहा हूँ कि मुझे एक रुपया दे, लेकिन कैसे दे, पच्चीस पच्चीस पैसे के सिक्कों की फॉर्म में दे, तो एक रुपये में कितने पच्चीस पैसे के सिक्के होते हैं, आप बोलोगे सर अगर पच्चीस पैसे के सिक्के की बात करेगा तो मुझे चार सिक्के देने पड़ेंगे। क्लियर कहानी क्लियर है। अगर मैं आपको ऐसे बोलूँ कि दस रुपये देने हैं मुझे, तो पचास पचास पैसे के सिक्के की फॉर्म में दे, तो पचास एक रुपये में कितने होते हैं, दो सिक्के, तो दस रुपये में कितने हो जाएंगे, कर दोगे। इसी तरह से अगर आपको पच्चीस पैसे में अगर आपको देने हैं तो एक रुपये में कितने होते हैं, चार पैसे, चार सिक्के होते हैं ना एक रुपये में, तो आपको देखना है कि दस रुपये में कितने हो जाएंगे, कर दोगे कहानी। अब यही कहानी थी। अब देखो क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, ध्यान से देखना एक बार। जैसे आपको बोल रखा है वैसे वैसे बनाते चलो, कुछ भी नहीं करना क्वेश्चन के अंदर, केवल वैल्यू पुट करते चलो। किस किस का है आपके पास, एक रुपये का है, एक रुपये का सिक्का है बच्चों, और किसका है, पचास पैसे का सिक्का है, और किसका है आपके पास, पच्चीस पैसे का सिक्का है, ठीक है, यही तो है। जिनका मूल वैल्यू दे रखी है कि इसका तेरह रुपये है मेरे पास, ग्यारह रुपये मेरे पास ये वाले हैं, और सात रुपये मेरे पास ये वाले हैं। अब ध्यान से देखना, तेरह रुपये है मेरे पास, ठीक है, मुझे एक एक के सिक्के में चाहिए, तो कितने सिक्के लगेंगे, आप बोलोगे सर तेरह सिक्के लगेंगे। क्लियर है, ये आपके सिक्कों की संख्या आ गई, नंबर ऑफ कॉइन्स आ गए, सिक्कों की संख्या। क्लियर कहानी, आप बोलोगे सर एकदम क्लियर है, ठीक है। अब मैं बोल रहा हूं कि मुझे ग्यारह रुपये दे, लेकिन कैसे दे, पचास पचास पैसे के फॉर्म में दे, सिक्कों की फॉर्म में दे, तो एक रुपये में कितने होते हैं, आप बोलोगे सर दो सिक्के लगते हैं, तो ग्यारह रुपये में कितने लग जाएंगे, जस्ट डबल हो जाएगा, यानी कितने सिक्के लग जाएंगे, बाईस सिक्के लग जाएंगे। क्लियर है यहाँ तक, आप बोलोगे सर एकदम क्लियर है। अब मैं बोल रहा हूँ मुझे सात रुपये दे, लेकिन कैसे दे, पच्चीस पच्चीस पैसे के सिक्के दे, तो अगर एक रुपये में, अगर मैं एक रुपया दे रहा हूँ तो मुझे चार सिक्के लगते हैं पच्चीस पच्चीस पैसे के, तो सात रुपये दे रहा हूँ तो कितने लग जाएंगे, सेवन इंटू फोर यानी ट्वेंटी एट सिक्के लग जाएंगे। ये कहानी समझ में आ गई ना आपको, बस यही इंपॉर्टेंट था इसमें। अब देखो नंबर ऑफ टोटल आपको दे रखा है कितना हो गया, हमारे अकॉर्डिंग कितना आ गया, ये तेरह सिक्के हो गए, ये बाईस हो गए, ये अट्ठाईस हो गए। जब सबको ऐड करोगे कितना आ जाएगा यहाँ पे, सिक्सटी थ्री एक्स आ गया। ये हमारे अकॉर्डिंग सिक्कों की संख्या आ गई। क्वेश्चन में कितना गिवन है, three seventy eight, three seventy eight. यहाँ से वन यूनिट की वैल्यू निकालेंगे, देखो वन की वैल्यू कितनी आ गई, आप बोलोगे सर वन की वैल्यू आ गई, ये आ जाएगी सिक्स आ जाएगी, ठीक है। सिक्सटी थ्री इंटू सिक्स किया छः आ गई। आपसे पूछा क्या है, पचास पैसे के कितने सिक्के हैं, बताओ पचास पैसे के कितने सिक्के हैं, ट्वेंटी टू। तो ट्वेंटी टू को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। ट्वेंटी टू इंटू सिक्स करेंगे कितना आ जाएगा, वन थर्टी टू। ये आपका आंसर है। तो इस टाइप के क्वेश्चन में ध्यान रखना है आपको कि जो सिक्के हैं वो किस फॉर्म में है। क्लियर है कहानी? आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है। C one, C two, C three, C four और सी फाइव पांच कंपनियां हैं। C one, C two, C three द्वारा प्राप्त लाभ का अनुपात nine ratio ten ratio eight, C two, C four, C five द्वारा प्राप्त लाभ का अनुपात eighteen ratio nineteen ratio twenty है। यदि सी फाइव और सी वन द्वारा प्राप्त लाभ का अंतर उन्नीस लाख है तो सभी कंपनियों द्वारा प्राप्त कुल लाभ ज्ञात कीजिए। तगड़ा क्वेश्चन है साहब, बेहतरीन क्वेश्चन है, लल्लन टॉप क्वेश्चन है। ट्राई करो एक बार वीडियो पॉज करके। देखो आपको क्या दे रखा है, पांच कंपनियां दे रखी हैं, वो आपको दे रखा है सी वन, सी टू और सी थ्री। इनका जो रेशो दे रखा है लाभ का, वो दे रखा है प्रॉफिट का nine ratio ten ratio eight, ठीक है। साथ में आपको बोल रखा है सी टू, सी फोर और C five, C two, C four और सी फाइव, इनका जो रेशो दे रखा है वो कितना दे रखा है प्रॉफिट का, eighteen ratio nineteen ratio twenty. ये लो साहब लिख दिया मैंने। अब आपको बोल रखा है सी फाइव और सी वन द्वारा जो डिफरेंस है प्रॉफिट का वो है नाइनटीन लाख। अब सबसे पहले देखो क्या इनमें से क्वेश्चन देखने में तो ऐसा लग रहा है कि भैया क्या है, पहाड़ सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है अगर आपने कंसेप्ट बहुत अच्छे से पढ़े। देखो क्या आपको इसमें से कुछ कॉमन नजर आ रहा है क्या? एक नंबर ज़रूर कॉमन नजर आएगा, एक नाम ज़रूर कॉमन आएगा। मैंने स्टार्टिंग में यही बात बोली थी कि एक ना एक चीज़ कॉमन ज़रूर होगी, बस हमें उसको फाइंड आउट करना है कि वो कॉमन कौन है। तो देखो इधर, इधर सी टू, इधर C two, C two, C two आ गया, मिल गया कॉमन। अब जब कॉमन होता है उसका रेशो भी क्या होना चाहिए आपका, इक्वल होना चाहिए। लेकिन यहाँ कितना है टेन, इधर कितना है एटीन। अब मुझे इन दोनों को क्या करना है, इक्वल करना है। तो मैं इसको क्या कर सकता हूँ, अगर इसको नाइन से मल्टीप्लाई करूँ तो नाइन्टी, इसको फाइव से मल्टीप्लाई करूँ तो नाइन्टी हो जाएगा। ये आपको सोचना पड़ेगा कि इक्वल कैसे कैसे कर सकते हैं। एलसीएम ले लो, ठीक है, जो आपको अच्छा लगे, जैसा आपकी मर्जी हो वैसे करो, लेकिन क्वेश्चन को ट्राई करने की कोशिश करा करो जल्दी जल्दी। तो आप जितने ज़्यादा क्वेश्चंस करोगे उतनी ज़्यादा आपकी स्पीड बढ़ती जाएगी। तो मैं क्या कर रहा हूँ, देखो मुझे इन दोनों रेशियो को इक्वल करना है टेन और एट्टीन को। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इधर मल्टीप्लाई कर दिया मैंने नाइन से और इधर मल्टीप्लाई कर दिया मैंने फाइव से।
नाइन इंटू टेन कितना होता है देखो नाइन्टी, फाइव इंटू एटीन कितना होता है नाइन्टी, हो गया इक्वल। और लोगों को बाढ़ में जाने दो, बस इनको इक्वल करो जो कॉमन है। अब देखो Ratio कितना आ गया सी वन का, आप बोलोगे C one, C two, C three, C four, C five, मैं सारे एक साथ लिख रहा हूँ, अब कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली। देखो इधर, इधर कितना हो गया नाइन इंटू नाइन कितना हो गया, आप बोलोगे सर एट्टी वन। सी टू का कितना हो गया, आप बोलोगे सर नाइन्टी आ गया। सी थ्री का कितना आ गया, देखो वापस से इधर करोगे ना नाइन इंटू एट कितना आ गया, आप बोलोगे सर सेवेंटी टू आ गया। सी फोर का कितना आ गया, अब आप बोलोगे सर इसको भी करके बताओ, फाइव इंटू एटीन कितना हो गया, नाइन्टी हो गया, इक्वल है तो हम सी फोर पे आते हैं। नाइनटीन इंटू फाइव कितना हो गया, आप बोलोगे सर नाइन्टी फाइव हो गया, ठीक है। और आपको बोल रहा है फाइव इंटू ट्वेंटी कितना हो गया, आप बोलोगे सर हंड्रेड हो गया। यानी आपके पास जो Ratio आ गए वो कितने आ गए, eighty one ratio, ninety ratio, ninety two ratio, ninety five ratio, hundred. C one, C two, C three, C four और सी फाइव के। क्वेश्चन खत्म हो गया साहब। क्या बोल रहा है क्वेश्चन ने कि सी सी फाइव और सी वन, सी फाइव और सी वन, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो नाइनटीन लाख है। हमारे अकॉर्डिंग कितना आया, हंड्रेड में से एट्टी वन माइनस किया, आप बोलोगे सर नाइनटीन आया। नाइनटीन की वैल्यू कितनी दे रखी है, नाइनटीन लाख, तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, आप बोलोगे सर वन यूनिट की वैल्यू आ गई वन लाख आ गई साहब। चलो अब आपसे पूछ रहा है सभी कंपनी द्वारा प्राप्त कुल लाभ ज्ञात करो। टोटल आपको फाइंड आउट करना है, सब इन सबको ऐड करो, 81, 90, 72, 95 और 100 को। जब इन सबको ऐड करोगे तो आपका आ जाएगा ये चार सौ अड़तीस। तो देखो चार सौ अड़तीस लाख, वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई एक लाख, तो चार सौ अड़तीस लाख बोलो, ठीक है। या फिर आप क्या बोल सकते हो इसको, सौ लाख का कितना होता है, एक करोड़ होता है, तो कितना बोल सकते हो four point three eight crore. Clear है कहानी? आप बोलोगे सर मजा आया, बढ़िया क्वेश्चन था, लल्लन टॉप क्वेश्चन था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है। हाँ ये आ गया, देखो लोमड़ी और शेर आ गए, अब छलांग वाले क्वेश्चन आ गए, जंप वाले। एक लोमड़ी शेर का पीछा कर रहा है, जमाना खराब आ गया, शेर को पीछा करना चाहिए था लोमड़ी का, लेकिन कौन पीछा कर रहा है, लोमड़ी शेर का। शाबाश, कलयुग चल रहा है। शेर जितनी देर में पांच छलांग लगाता है, लोमड़ी उतनी देर में सात छलांग लगाता है। शाबाश। शेर द्वारा छह छलांग में तय की दूरी लोमड़ी द्वारा पांच छलांग में तय की दूरी के बराबर है। लोमड़ी और शेर की चालों का अनुपात ज्ञात करो। देखो सबसे पहले ये समझना, जो आपकी स्पीड होती है वो क्या होती है, आपके डिस्टेंस अपॉन टाइम, यही होती है। आप बोलोगे सर एकदम यही होती है। तो एक चीज़ देखना, शेर जितनी देर में पांच छलांग लगाता है, जितनी देर यानी टाइम, आपको टाइम का वैल्यू दे रखी है, कितनी देर में, ये लॉइन की बात करूं, लॉइन कितनी देर में पांच छलांग लगाता है, उतनी देर में लोमड़ी, लोमड़ी को इंग्लिश में बोलते हैं फॉक्स, एफ फॉर फॉक्स, कितनी छलांग लगा रही है, सात छलांग लगा रही है। अगर मैं टाइम की बात करूं, मैं आपको बता चुका हूं, ये किसका Ratio हो जाएगा फॉक्स का, ये किसका हो जाएगा लॉइन का, आमने सामने वाले। यानी जो टाइम का Ratio आ गया वो कितना आ गया आपके, आप बोलोगे सर टाइम का जो Ratio आ रहा है वो आ रहा है हमारे लॉइन फॉक्स का, लॉइन और फॉक्स का कितना रेशो आ रहा है, देखो लॉइन का कितना आ रहा है सेवन और फॉक्स का कितना आ रहा है फाइव, कोई दिक्कत नहीं है। अब डिस्टेंस का भी देख लेते हैं, शेर द्वारा छः छलांग में तय की गई दूरी। अब डिस्टेंस की बात कर रहे हैं अपन, देखो डिस्टेंस क्या हो रहा है आपके, लॉइन कितना चल रहा है, छः चल रहा है, ठीक है, और जो लोमड़ी है फॉक्स है वो कितनी चल रही है, पाँच चल रही है, जो फॉक्स है वो कितनी चल रही है, पाँच चल रही है। तो बताओ डिस्टेंस का रेशियो कितना आ गया, आप बोलोगे सर लॉइन का कितना आ गया, ये कितना आ गया, फॉक्स का आ गया सिक्स और लॉइन का कितना आ गया, फाइव आ गया। तो अगर मैं डिस्टेंस की बात करूँ तो डिस्टेंस का रेशियो कितना आ रहा है आपके, लॉइन का आ गया फाइव और फॉक्स का कितना आ गया, सिक्स आ गया। क्लियर कहानी, आप बोलोगे सर एकदम आ गया, ये डिस्टेंस का रेशियो आ गया। तो देखो हमने टाइम का रेशो निकाल लिया, हमने डिस्टेंस का रेशो निकाल लिया। अगर मैं आपसे बात करूं कि बताओ साहब कि आपको स्पीड निकालनी है, तो स्पीड निकालने के लिए क्या करोगे, डिस्टेंस में किसका डिवाइड दोगे, टाइम का। लो साहब डिस्टेंस में टाइम का डिवाइड दो, देखना इधर अगर मैं बात करूं लॉइन की, ये हो गया लॉइन और ये आपके हो गया फॉक्स। डिस्टेंस कितनी है लॉइन की, आप बोलोगे सर फाइव, फॉक्स की कितनी है सिक्स, और टाइम कितना है आप बोलोगे सर सेवन, इधर कितना है फाइव। आपको क्या करना है, डिवाइड करना है। ये हो गया डिस्टेंस, ये हो गया आपके टाइम, दोनों का डिवाइड करो। इधर कितना चला गया, आप बोलोगे सर स्पीड का रेशो कितना गया, ये इधर चला जाएगा, ये इधर चला जाएगा, आप बोलोगे सर twenty five ratio forty two, ये आपका क्या हो गया आंसर आ गया, ये आपका क्या हो गया आंसर आ गया। लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला है आपसे, हमने कैलकुलेशन किस पे करी है, लॉइन और फॉक्स पर, लेकिन एग्जामिनर ने क्या किया आपका चेंज कर दिया, लोमड़ी और शेर कर दिया। तो भावनाओं में मत बहना, यहाँ ऑप्शन नहीं था एक, नहीं तो आप क्या टिक करके आते ट्वेंटी फाइव रेशियो फोर्टी टू। हमें पूछा है फॉक्स और लॉइन का, तो फॉक्स और लॉइन का कितना हो जाएगा forty two ratio twenty five. Clear है कहानी। अब देखो इस क्वेश्चन को हम डायरेक्ट भी एक तरीके से कर सकते थे, ये आपको मैंने समझाया लॉइन और फॉक्स, ठीक है, इनके जो रेशो था वो कितना था, लोमड़ी का और शेर का इसका फाइव था, इसका कितना था आप बोलोगे सर सेवन था, इधर कितना था छः था और इधर कितना था फाइव था, ठीक है, दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर ऐसे भी आ जाएगा ट्वेंटी फाइव रेशो फोर्टी टू। तो जैसे आपको मन करे वैसे करो, बेसिक मैंने आपको समझाया कि ऐसे होता है, एग्जाम में हमें ये वाली अप्रोच करनी है, तो एक सेकंड में आपके आंसर आ जाएगा। क्लियर है, आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है। क्वेश्चन ने आपको बोला कि एक चिड़ियाघर में कुछ खरगोश और कबूतर हैं, उनके सिरों को गिनने पर सिरों की कुल संख्या 340 है और पैरों को गिनने पर पैरों की संख्या 1060 है, कबूतरों की संख्या ज्ञात करो। देखो ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने बहुत आसानी से मिल जाएंगे, बहुत ज़्यादा मिलते हैं, हर एक पेपर में एक आध क्वेश्चन ज़रूर यहाँ से आ जाता है। अब एक चीज़ बताना, दो तरह के जानवर हैं, एक के हैं दो पैर और दूसरे के हैं चार पैर। क्या कभी आपने ऐसा जानवर देखा है क्या कि जिसका दो सिर हो या जिसके तीन सिर हो? यानी सिर तो सबका एक ही होता है, पैर में डिफरेंस हो सकता है, किसी के दो हो सकते हैं, किसी के चार हो सकते हैं। अब इधर समझना, अगर मैं बात करूं खरगोश की, रैबिट की, ये आपका रैबिट हो गया और कबूतर हो गया, यानी ये आपके कबूतर हो गया, ठीक है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि टोटल जो शीर्ष दे रखे हैं वो आपको दे रखे हैं 340। क्या कोई भी ऐसा प्राणी है क्या, ऐसा जानवर है क्या जिसके दो सर हो? नहीं होंगे, यानी सबके कितने सर होंगे? एक ही सर होगा। क्लियर कहानी। अगर मैं पैर की बात करूं तो देखो कबूतर के कितने पैर होते हैं? दो, ठीक है। देख लेना कबूतर सुबह सुबह आपकी छत पे आते हैं तो देख, पकड़ के देख लेना भाई तेरे कितने पैर हैं, वो बोलेगा दो, ठीक है। अगर मैं रैबिट की बात करूं, रैबिट के कितने पैर होते हैं? खरगोश के, पकड़ में तो आएगा नहीं, दूर से देख लेना कितने पैर होते हैं, चार। अगर उस चार को मैं ऐसे लिख दूं टू प्लस टू, बताओ कोई गुना किया क्या? आप बोलोगे सर कोई गुना नहीं किया। और ऐसा मैंने आपको परसेंटेज में पढ़ाया था जब आपको मैंने पॉपुलेशन वाले क्वेश्चन कराए थे, याद है ना कुछ? आप बोलोगे सर याद है। ऐसा कमीशन में भी बताया था मैंने आपको, तो देखो वापस से आ गया। इसलिए बोलते हैं मैथ्स एक कनेक्टिंग सब्जेक्ट है, कल वाला आज काम आएगा, आज वाला परसों काम आएगा। तो एक चीज़ समझना, मैंने क्या किया, मैंने सबको ओवरऑल क्या कर दिया, मैंने बोला कि सबके मैं दो दो पैर ही कर देता हूँ, सबके कितने पैर कर देता हूँ, दो दो पैर कर देता हूँ। तो देखो टोटल सर कितने हैं, 340, यानी मुझे ये तो मालूम है कि टोटल जो जानवर हैं वो 340 हैं। अगर दो दो पैर के हिसाब से करूँ, सबके दो दो पैर हैं, बताओ कितने हो जाएंगे? आप बोलोगे सर 340 इंटू आप 2 कर दो, यानी कितने हो जाएंगे आपके, हर इंसान के, हर एक जानवर के दो दो पैर कर दिए। आप बोलोगे सर 680 पैर हो गए। यानी अगर मैं सबको दो दो पैर का काउंट कर दूं कि सबके दो दो पैर हैं, तो टोटल कितने हो गए आपके, 680 पैर हो रहे हैं। लेकिन क्वेश्चन में कितना दे रखा है आपको, 1060, यानी एक्स्ट्रा पैर बचेंगे कुछ। देखो कितने एक्स्ट्रा पैर बच रहे हैं। हमारे अकॉर्डिंग अगर सबके दो दो पैर हैं तो हमारे अकॉर्डिंग 680 पैर होने चाहिए, लेकिन क्वेश्चन में कितना दे रखा है, 1060। तो अपने पास कितने पैर रिमाइंडर बचे, आप बोलोगे सर माइनस कर दो, जीरो में से जीरो गया, 16 में से 8 गया, 8 बचा, और इधर कितना बचा, 380 पैर बचे। अब इन 380 पैरों का जिम्मेदार कौन है? देखो इधर कबूतर के तो दो ही पैर हैं, तो जिम्मेदार कौन है, रैबिट, और रैबिट का भी क्या, 2। देखो 380 की वैल्यू इस दो के अंदर जिम्मेदार है, तो देखो आपको क्या करना है, ये 380 का फर्क कौन ला रहा है, ये दो ला रहा है, दो किसके, रैबिट का। तो 1 यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, आप बोलोगे सर इधर कितना आ गया, 190, यानी यहाँ से क्या निकल गया आपके पास, ये आ गई आपके पास रैबिट्स की संख्या आ गई कि टोटल रैबिट्स कितने आपके, 190। अगर टोटल रैबिट्स आ गए तो अगर टोटल सर मेरे पास 340 थे, उनमें से 190 क्या हो गए आपके रैबिट हो गए, तो बाकी कौन बचा, 340 में से क्या माइनस कर दोगे आप, 190 माइनस कर देना, तो ये बाकी क्या बचेंगे, कबूतर बचेंगे। कितने बचे, 150। क्लियर कहानी खत्म। अब इसको विदाउट पेन विदाउट पेपर कैसे करना है, आंख बंद करना, देखना मेरे साथ।
क्वेश्चन ने आपको बोला टोटल 340 है, हमने सबको दो पैर का मान लिया, तो कितने हो गए? आप बोलोगे सर 680 पैर होने चाहिए थे, लेकिन हो कितने रहे? 1060 पैर हो रहे हैं, यानी कुछ पैर एक्स्ट्रा हैं। कितने पैर एक्स्ट्रा हैं? 1060 में से मैंने क्या माइनस किया? 680, यानी 340 पैर मेरे पास एक्स्ट्रा आ रहे थे। वो कौन ला रहा था? आप बोलोगे सर वो रैबिट ला रहा था। जो 380 पैर मेरे पास एक्स्ट्रा आ रहे थे वो कौन ला रहा था? रैबिट। रैबिट के कितने? दो तो काउंट हो गए, कितने बचे? दो। तो दो की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई? 380। तो एक की वैल्यू कितनी आ गई? 190। यानी नंबर ऑफ टोटल जो रैबिट्स थे वो कितने आ गए? 190। और आपसे पूछा है कि नंबर ऑफ टोटल कबूतर कितने हैं, क्या करोगे? 1060 में से 190 माइनस तीन सौ चालीस में से 190 माइनस कर दोगे, 150 is your right answer. Clear? आगे बढ़ते हैं। देखो बिल्कुल क्लास जैसा फील आएगा आपको, आपको लगेगा नहीं कि आप कोई वीडियो देख रहे हो, आपको ऐसा लग रहा है कि आप मेरे सामने बैठे हो, मैं आपको वैसे पढ़ा रहा हूँ, है ना। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है कि ratio of boys to the girls in a class is five ratio four, which of the following can not be the number of students in the class. Question ने बोला कि एक क्लास में बॉयज़ और गर्ल का जो रेशियो है फाइव रेशियो फोर है, निम्न में से कौन सी संख्या कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या नहीं हो सकती। अब देखना, इस टाइप का क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल जाता है, बहुत आसान क्वेश्चन है। ये जो क्वेश्चन होगा ये ऑप्शन के बेस पर होगा, आपको नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट नहीं दे रखा, आपको ये पूछ रखा है कि इन चारों में से ऐसा कौन सा नंबर है जो उनकी नंबर्स नहीं हो सकता। तो एक चीज़ बताना, मान लो मेरी क्लास में बॉयज़ और गर्ल का रेशियो थ्री रेशियो टू है, एक एग्जाम्पल के थ्रू समझा रहा हूँ आपको, थ्री रेशियो टू है, ठीक है। अब मैं आपको बोल रहा हूँ कि मेरे पास सौ गर्ल्स हैं, तो बताओ सौ बॉयज़ है मेरे पास, टोटल सौ स्टूडेंट्स हैं मेरे पास। मैं वो जो बताओ गर्ल्स कितनी है बॉयज़ कितनी है, गर्ल्स और बॉयज़ का रेशियो हो गया। आप क्या करोगे, टोटल कितना आया फाइव, फाइव में हंड्रेड का डिवाइड लगाओगे, वन यूनिट की वैल्यू निकालोगे, वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई ट्वेंटी, इधर हो जाएगा आपके सिक्सटी गर्ल्स हो जाएंगी, चालीस बॉयज़ हो जाएंगे, ठीक है। मैं आपको बोलूँ कि ये जो रेशो है वन रेशो थ्री है और मेरे पास जो टोटल गर्ल्स हैं वो एक सौ, टोटल जो स्टूडेंट है एक सौ साठ है। मैं आपको बोलूँ कि नंबर ऑफ आप निकालो गर्ल्स या बॉयज़, आप क्या करोगे वन रेशियो थ्री टोटल हो गया फोर, फोर का डिवाइड लगाओगे इस पर, वन यूनिट की वैल्यू निकालेगी आपकी कितनी आएगी फोर्टी। कहने का मतलब क्या हो रहा है कि आपका जो रेशो है उसका पूरा पूरा डिवाइड जिस नंबर में जा रहा है वो आपके क्या क्या हो सकता है, नंबर ऑफ टोटल पर्सन्स हो सकते हैं। क्या कभी आधा लड़का आधी लड़की देखी है क्लास में? नहीं, लड़का होगा तो पूरा होगा, लड़की होगी तो पूरी होगी। आधा लड़का आधी लड़की कंसेप्ट मैथ्स में नहीं आया। तो इनमें से ऐसा कौन सा ऑप्शन है, देखो यहाँ कितना हो गया नंबर ऑफ टोटल नाइन हो गया। जो भी ऑप्शन नाइन से डिवाइड नहीं होगा पूरा पूरा वो अपना आंसर है। 45 में डिवाइड दिया नाइन का जा रहा है फाइव टाइम्स, 72 में दिया जा रहा है एट टाइम्स, 108 में दिया जा रहा है ट्वेल्व टाइम्स। कौन सा ऑप्शन बचा? ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है कहानी? आप बोलोगे सर एकदम क्लियर है, समझ में आया, मज़ा आया तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं कल फिर एक और धमाकेदार क्वेश्चंस के साथ। कल अपन पढ़ेंगे प्रपोर्शन, रेशो अपना खत्म हो गया, प्रपोर्शन के बारे में अपन कल चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच।